नमस्कार साथियों, तो क्या हालचाल है। हर साल लाखों की संख्या में बच्चे बोर्ड्स के एग्ज़ाम देते हैं। तो अब सवाल ये है कि 12th के बाद लाखों की संख्या में बच्चे जो बोर्ड्स के एग्ज़ाम देते हैं, 12th पास आउट करते हैं, आखिर करते क्या है और किन किन सेक्शन में वो डिवाइड हो जाते हैं। सो 12th के बाद तीन मेजर कैटेगरी में बच्चे डिवाइड हो जाते हैं। पहले कैटेगरी उन बच्चों की आती है जो neet, iit या फिर ca एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। कुछ बच्चे 12th के बाद तैयारी स्टार्ट करते हैं एंड कुछ बच्चे तो इलेवन ट्वेल्थ से ही अपनी तैयारी स्टार्ट कर देते हैं। उनका ये ड्रीम होता है, ये गोल होता है, इसलिए वो पहले से ही अपनी चीज़ें फिक्स करके रखते हैं और उसी हिसाब से आगे कंटिन्यू करते हैं। सेकंड सेक्शन में या सेकंड कैटेगरी में वो बच्चे आते हैं जो कोई degree या फिर कोर्स करना ज़्यादा पसंद करते हैं, जैसे कि बीए हो गया, बीएससी, बीकॉम, बीटेक या फिर कोई और रेपुटेड degree या फिर कोर्स। एंड थर्ड कैटेगरी जिसमें मेजोरिटी में बच्चे आते हैं जो किसी degree या फिर कोर्स के साथ साथ govt exams की तैयारी करते हैं, और इनमें से भी ज़्यादातर बच्चे ग्रामीण इलाके से आते हैं, यानी कि रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं। सो, अब हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास बायोलॉजी या फिर मैथमेटिक्स है तो आप किन किन फील्ड में, किन किन एरिया में अपने करियर को परस्यू कर सकते हैं या फिर किन किन फील्ड को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो चलिए, अगर आपके पास बायोलॉजी है तो बायोलॉजी के साथ आप मेडिकल फील्ड में काफ़ी कुछ एक्सप्लोर कर सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि काफ़ी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मेडिकल फील्ड में आपको मिल जाएंगी। जैसे कि डॉक्टर, अगर कोई सिस्टर है हमारी तो वो नर्स बन सकती है, आप फार्मासिस्ट बन सकते हैं या फिर आप लैब टेक्नीशियन भी बन सकते हैं। क्योंकि हम देखते हैं कि हेल्थ केयर एक ऐसा एक ऐसा सेक्टर है जो अभी और आने वाले समय में रैपिडली ग्रोथ करेगा। सो इस सेक्टर में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है जिसमें आप अपने बहुत अच्छा करियर बना सकते हैं। सेकंड है हमारा बायोलॉजी में बायोटेक्नोलॉजी, ये भी एक बहुत अच्छा सेक्टर है जिसमें आप अपना करियर बना सकते हैं। इसके अलावा bio informatics, microbiology, genetics, zoology and wild life, botany and ecology and environmental science. तो ये कुछ ऐसे फील्ड है जिसमें आप अपना करियर बना सकते हैं अगर आपके पास बायोलॉजी सब्जेक्ट है।
अब हम बात करेंगे उन भाई बहनों के लिए जिन्हें मैथ में इंटरेस्ट है या फिर जिनके पास 12th में मैथमेटिक्स सब्जेक्ट था। सो मैथ में आप BA mathematics, BSc mathematics, BSc in applied mathematics, BSc in mathematics and statistics, BSc in mathematics and computer science, financial mathematics and industrial mathematics में अपना करियर बना सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे कोर्स या फिर degree थी जिनमें आप अपना करियर बना सकते हैं अगर आपके पास मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है। सो इस वीडियो में यही तक। उम्मीद करते हैं अभी तक जो भी मैंने बात की वो आपके समझ में आई होगी एंड आपने इस वीडियो से कुछ सीखा होगा। सो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कि आपको किस चीज़ के बारे में और ज़्यादा जानना है एंड प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।